Yes, hello everyone, good morning all of you and welcome to the Global World Academy. So आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं चाइल्ड डेवलपमेंट को। चाइल्ड डेवलपमेंट में कुछ प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस आज की क्लास में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। सो, आज जो हमारा टॉपिक है वो है लर्निंग। अधिगम को लेकर कुछ प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस आज की क्लास में हमें यहाँ पर कंप्लीट करना है। और जैसे कि आप सभी को बताइए कि मोस्ट कॉमन चैप्टर यहाँ पर माना जाता है, क्योंकि बेसिकली आप बच्चों को क्या करवाते हैं, लर्निंग करवाते हैं। किस प्रकार से लर्निंग करवानी चाहिए, को, कौन कौन से तरीके यहाँ पर हो सकते हैं, कौन कौन से माध्यम यहाँ पर हो सकते हैं जिसके थ्रू आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं, राइट। तो बेसिक क्वेश्चन भी यहाँ पर बन जाते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस यहाँ पर बन जाते हैं। बहुत सारे जो मनोवैज्ञानिक हैं उनके बारे में जानकारी आपको इस चैप्टर से मिल जाती है, ठीक है। तो बहुत सारे अनलिमिटेड क्वेश्चंस आप इस चैप्टर से बोल सकते हैं। जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है वो आज की क्लास में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे, ओके। साथ ही अगर बात की जाए तो आपके सारे ही कंप्लीट कोर्सेज आ चुके हैं। अगर आपको इंडिविजुअल अकेले कोई कोर्स चाहिए, जस्ट लाइक कि आपको सीडीपी का कोर्स चाहिए तो वो कोर्स भी आपको अलग से मिल जाएगा। आपको पूरा ही कोर्स एक साथ चाहिए जिसमें आपको CDP, EVS, Hindi pedagogy, maths pedagogy और टेस्ट सीरीज, ये सारे कोर्सेज भी आपको एक साथ मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपको सीडीपी की बुक चाहिए तो वो भी अलग से अवेलेबल है। सो जिस भी प्रकार के कोर्स आपको चाहिए आप ज़रूर से एक बार व्हाट्सअप कर लीजिएगा। व्हाट्सअप नंबर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कोर्सेज की आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। ओके, क्वेश्चन नंबर 25 तक प्रीवियस सेशन में हम लोग कंप्लीट कर चुके थे। क्वेश्चन नंबर 26 को आप यहाँ पर देख सकते हैं और आंसर करिएगा। क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 26 ये पूछ रहा है, the learning style that is greatly associated with activity is. गतिविधि के साथ बहुत कुछ सीखने की शैली को किस नाम से जाना जाता है। देखो सीडीपी की लाइव क्लासेस भी चल रही है, दिन में 2 से 3 आपका सीडीपी का लाइव सेशन रहता है, उसे भी आप अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। आज दिन में आपका ईवीएस का लाइव सेशन रहेगा, उसे भी आप ज़रूर से ज्वाइन करिएगा, ओके। चलिए आंसर करना है, ये आपका प्रीवियस क्लास का होमवर्क भी था। देखो इसमें क्या बोला गया है कि the learning style that is greatly associated with activity, मतलब आप कुछ भी सीख रहे हैं, किसके थ्रू सीख रहे हैं, एक्टिविटी करके सीख रहे हैं, तो उसे क्या नाम दिया जाएगा। विजुअल नाम दिया जा सकता है, मौखिक हो सकता है, काइनेस्थेटिक हो सकता है, या फिर ये ऑडिटरी हो सकता है। आंसर क्या हो जाएगा, देखो गतिविधि की बात हो रही है तो हम लोग बोलेंगे ये जो एक्टिविटी होगी काइनेस्थेटिक हो जाएगी, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कहाँ पर लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर सी, काइनेस्थेटिक, मतलब कोई गतिशील करना है ना, गतिशील एक्टिविटी करना।
चलिए क्वेश्चन नंबर 27 के पास चलते हैं, आंसर करिएगा। सामान्यतः अधिगम निम्न पर आधारित व्यवहार में एक स्थायी परिवर्तन की प्रक्रिया है। लर्निंग को लेकर एक सबसे कॉमन डेफिनेशन यहाँ पर मानी जाती है, है ना। व्यवहार के द्वारा अनुभव, व्यवहार और अनुभव के द्वारा अगर किसी भी चीज़ में परिवर्तन आता है, है ना, तो वो क्या कहलाता है, लर्निंग कहलाती है। लेकिन परिवर्तन किस प्रकार का होना चाहिए, स्थायी यहाँ पर होना चाहिए, राइट। तो अब उसी डेफिनेशन को थोड़ा सा घुमाकर यहाँ पर पूछा गया है कि सामान्यतः अधिगम किस चीज़ पर आधारित व्यवहार में एक स्थायी परिवर्तन है। क्या ये चैलेंजेस और रेनफोर्समेंट होगा, ये चैलेंजेस और एक्सपीरियंस हो सकता है, प्रैक्टिस और एक्सपीरियंस हो सकता है, प्रैक्टिस और चैलेंज यहाँ पर हो सकता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, प्रैक्टिस एंड एक्सपीरियंस के थ्रू, या फिर हम लोग कहें कि अभ्यास और अनुभव की वजह से अगर किसी भी व्यक्ति के व्यवहार में स्थायी परिवर्तन आता है तो उसे हम लोग लर्निंग, उसे हम लोग अधिगम यहाँ पर कहते हैं। ठीक है, बात तो वही है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, प्रैक्टिस एंड एक्सपीरियंस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 के पास चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है? Which of the following statement is true? वृद्धि केवल एक मानसिक प्रक्रिया है, आनुवंशिकता अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित नहीं करता है। अगला है विकास केवल एक मात्रात्मक प्रक्रिया है, और अगला ऑप्शन है अधिगम व्यवहार परिवर्तन की प्रक्रिया है। ठीक है, अपन को बोला है सत्य, तो पहला स्टेटमेंट पर अगर अपन देखें तो पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि ग्रोथ की अगर अपन बात करें, जैसा कि अपन वृद्धि और विकास का चैप्टर नंबर वन के अंदर पढ़ते हैं, तो वृद्धि जो है एक शारीरिक प्रक्रिया होती है। दैट्स वाई ये क्वेश्चन आपका गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया है। ठीक है, आनुवंशिकता अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित नहीं करती है, तो ये गलत है, क्योंकि हेरिडिटी और इन्वायरमेंट दोनों ही आपकी लर्निंग प्रोसेस को यहाँ पर क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी आपका गलत हो गया। विकास केवल एक मात्रात्मक प्रक्रिया है, नहीं, डेवलपमेंट क्वांटिटेटिव होने के साथ साथ क्वालिटेटिव प्रोसेस भी है। ठीक है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि मात्रात्मक के साथ साथ गुणात्मक अभिक्रिया भी है, तो ये स्टेटमेंट भी आपका गलत हो गया। ऑप्शन नंबर डी देखना, अधिगम व्यवहार परिवर्तन की प्रक्रिया है, तो यस, अधिगम व्यवहार में परिवर्तन की प्रक्रिया है, तो ये आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो सहयोगी अधिगम यहाँ पर कौन से हो सकते हैं? Which are the two associative learning theory? सबसे पहला ऑप्शन है classical conditioning and operant conditioning, दूसरा देखना क्लासिकल एंड ऑपरेसिव कंडीशनिंग, तीसरा ऑप्शन है classical and operative conditioning, classical conditioning and observant conditioning. ठीक है, देखो, अगर मैं इस क्वेश्चन को हिंदी में देखूँ तो मेरा आंसर कुछ और आ सकता है, और अगर मैं इस क्वेश्चन को इंग्लिश में देखूंगी तो मेरा आंसर कुछ और आएगा। दो सहयोगी अधिगम मतलब दो चीज़ें जो साथ साथ में चल चल सकती है, जो रेनफोर्समेंट की बात करती है, जो पनिशमेंट की बात यहाँ पर करती है, तो कौन कौन है वो? एक तो शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, classical conditioning theory given by Ivan Petrovich Pavlov, ठीक है, ई बी पावलोव। एक और, और अपनी B F Skinner, Burrhus Frederic Skinner की थ्योरी होती है जो हमें पुनर्बलन, रेनफोर्समेंट के बारे में बताती है, है ना, जिसको हम लोग ऑपरेंट कंडीशनिंग बोलते हैं। तो अगर आप इंग्लिश में देखेंगे तो आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा classical and operant conditioning. Hindi में देखोगे तो शास्त्रीय अनुबंधन और यहाँ पर प्रभावी लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर उत्पीड़क लिखा हुआ है जो कि गलत हो जाएगा, यहाँ पर क्रिया प्रसूत लिखा है तो ये वाला सही हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप खुद सोचो कि मान लो ये क्वेश्चन आपकी शिफ्ट में आ गया होता तो आप ऑपरेंट ज़्यादा सही करते या फिर क्रिया प्रसूत को सही करते, क्योंकि यहाँ तो ऑपरेटिव लिखा हुआ है। तो जब भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाए तो आप हमेशा ध्यान रखना कि जो चीज़ इंग्लिश में दिख रही है वो ज़्यादा सही होगी, है ना, क्योंकि कई बार ये क्या करते हैं, पेपर वाले सिर्फ इंग्लिश में पेपर बनाते हैं उसको ट्रांसलेट कर लेते हैं, तो वो चीज़ें फिर थोड़ी सी गलत मीनिंग दे जाती है, है ना। तो अगर इंग्लिश में देखेंगे तो यही आंसर करेक्ट है और आपको मानना भी इसी को करेक्ट है, ठीक है। जब भी मान लो पेपर में कभी आपके साथ भी ऐसा हो जाए तो ध्यान रखना हमेशा जो इंग्लिश वाली चीज़ रहेगी उसी को सही मानना, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Attitude towards learning is best defined as something that is. अधिगम के प्रति दृष्टिकोण को सबसे अच्छे तरीके से क्या चीज़ परिभाषित कर सकती है? देखो, अधिगम के प्रति आपका जो दृष्टिकोण है अगर उसको डिफाइन करने को बोला जाए तो क्या हो सकता है? केवल शिक्षार्थियों के द्वारा ही इसको संशोधित किया जा सकता है, आयु के साथ संशोधित किया जा सकता है, सकारात्मक अधिगम वातावरण में इसको संशोधित किया जा सकता है, या फिर कोई भी इसको मॉडिफाई नहीं कर सकता है। तो अगर इसको कोई डिफाइन करने को बोले तो आप कैसे बोल सकते हो कि अधिगम क्या कर सकते हैं? अधिगम के प्रति दृष्टिकोण को सबसे अच्छे तरीके से परिभाषित करना है, दैट मीन्स अधिगम क्या है। सकारात्मक अधिगम वातावरण में हम लोग अपने एटीट्यूड को, हम लोग अपने बिहेवियर को क्या कर सकते हैं, संशोधित कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मतलब लर्निंग को लेकर हमारा एटीट्यूड कैसा होना चाहिए, परिवर्तनशील होना चाहिए, या मैं कहूँ फ्लेक्सिबल यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 31 को देखेंगे। Giving a stimulus to a child wants to motive him और हर टू। एक बच्चे को प्रेरित करने के लिए उत्तेजित करना क्या कहलाता है?
हम एक बच्चे को मोटिवेट करना चाहते हैं, उसके लिए अगर उस बच्चे को उद्दीपक दिया जाए, उद्दीपक के रूप में आप उसको चॉकलेट दे सकते हैं, आप उसको किसी भी प्रकार का एक मोटिवेशन दे सकते हैं, है ना। उद्दीपक के रूप में आप उसको रिवॉर्ड यहाँ पर दे सकते हैं, आप उसको ट्रॉफी यहाँ पर दे सकते हैं। तो इसको कंटिन्यूस रेनफोर्समेंट बोला जाएगा, इसको ऑपरेंट कंडीशनिंग बोला जाएगा, इसको नॉर्मली रेनफोर्समेंट कहा जा सकता है, या फिर इसको न्यूट्रल स्टिमुलस कहा जाएगा। देखो, अगर मैं सारी थ्योरी जो हमने अभी पढ़ी है कंडीशनिंग को लेकर या फिर व्यवहारवादियों को लेकर, तो सीआर का मतलब क्या होता है, रिस्पॉन्ड जनरेट करना, है ना। तो वैसे ही इसमें रेनफोर्समेंट लिखा हुआ है और मुझे स्टिमुलस चाहिए, ये तो क्या है, एक तरीके से प्रतिक्रिया है। हमको अभी क्या चाहिए, हमको अभी चाहिए यहाँ पर उद्दीपक, ठीक है, ये अपनी प्रतिक्रिया हो गई, ठीक है। इसके बाद में अगर देखूँ न्यूट्रल स्टिमुलस मेरा स्टिमुलस है, लेकिन ऐसा जो उससे कनेक्टेड नहीं है। जस्ट लाइक डॉग वाले में आपने देखा था कि न्यूट्रल स्टिमुलस या कंडीशनल स्टिमुलस क्या था, बेल था, घंटी था, जो शुरुआत में उसके मतलब का नहीं था, लेकिन धीरे धीरे जब कंडीशनिंग करवाई गई तो फिर वो डॉग जो है उसकी सलाइवा उससे कनेक्ट हो गई, यहाँ पर घंटी से कनेक्ट हो गई। तो अगर आप एक बच्चे को प्रेरित करने के लिए उत्तेजित करना चाहते हैं तो आपको किस प्रकार का बोल सकते हैं कि किस प्रकार का उद्दीपन यहाँ पर बच्चे को देना होगा, तो आप जस्ट एक रेनफोर्समेंट यहाँ पर दे सकते हो, एक पुनर्बलन यहाँ पर दे सकते हो। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ टफ नहीं है इसके अंदर। बच्चे को प्रेरित करना है, बच्चे को मोटिवेट करना है, तो आप उसको क्या दीजिए, रेनफोर्समेंट दे दीजिए, पुनर्बलन दे दीजिए। कौन सी थ्योरी है, बी एफ स्किनर की थ्योरी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर के पास चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32 को देखिएगा, इसका आंसर करिएगा। एक स्वनिर्देशित, है ना, स्वनिर्देशित सेल्फ डायरेक्टेड अधिगम प्रक्रिया व्यक्तिगत, सामूहिक और संगठनात्मक अधिगम और विकास की सुविधा हेतु निसंदेह सबसे शक्तिशाली मॉडल यहाँ पर हो सकता है। ठीक है, स्वनिर्देशित मतलब सेल्फ गाइडेड या सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग, मतलब बच्चा खुद से सेल्फ स्टडी कर रहा है। ये एक बहुत ही अच्छा तरीका यहाँ पर हो सकता है। इसका मतलब है कि लर्नर जो है, अधिगमकर्ता जो है, उसके पास क्या है, सबसे पहले अधिगम की जिम्मेदारी लेता है और लक्ष्य उन्मुखी व्यवहार करेगा। सेल्फ स्टडी कर रहा है तो वो पूरी स्टडी करेगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा कि पास हुआ फेल हुआ, मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर हूँ। दूसरों के साथ कंपटीशन करना, अच्छा स्कोर लाने के लिए वो सेल्फ स्टडी कर रहा है या अधिगम को एंजॉय कर रहा है। तो देखना, जब भी इस प्रकार से पूछा जाए कि जहाँ पर सेल्फ डायरेक्टेड या सेल्फ गाइडेड की बात करी गई हो, जहाँ पर बच्चा खुद से ग्रुप में रहकर या फिर सेल्फ स्टडी यहाँ पर कर रहा है, तो कहीं ना कहीं वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है और लक्ष्य के उन्मुखी वो इस व्यवहार को, वो इस टास्क को यहाँ पर क्या कर रहा है, कंप्लीट कर रहा है। सो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 33 को देखिएगा, आंसर करिएगा। 33 का आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए, महत्वपूर्ण अवधि की परिकल्पना, the hypothesis of critical period was proposed by.
ये किसने बताया था? ये हेलन केलर ने बताया था, ये नॉम चॉम्स्की ने बताया था, ये ब्लूमफील्ड के द्वारा बताया गया है, या फिर ये एरिक लैनबर्ग के द्वारा यहाँ पर बताया गया है। क्या आंसर हो जाएगा? देखो बेसिकली इसका नाम क्या है, हाइपोथेसिस ऑफ क्रिटिकल पीरियड। मतलब हर व्यक्ति की लाइफ में एक ऐसा समय आएगा, क्रिटिकल पीरियड आएगा, जहाँ पर वो कुछ नई चीज़ सीखेगा, है ना, कुछ नया, कुछ यूनिक यहाँ पर करेगा, तो वो उसके लिए क्या हो जाएगा, क्रिटिकल पीरियड हो जाएगा। जैसे भाषा को सीखने का अपना सही समय होता है, अगर शुरुआती या बचपन में हमने भाषा को नहीं सीखा तो अगर कुछ सालों के बाद या कई सालों के बाद युवावस्था में आकर आप सीख रहे हैं तो डेफिनेटली वो जिस तरीके से आप बचपन में सीख रहे हैं वैसे तरीके से आप नहीं सीख पाएंगे, राइट। तो हर एक चीज़ का अपना एक समय होता है, उसे हम लोग क्रिटिकल पीरियड नाम देते हैं। So hypothesis of critical period was proposed by Eric Lenneberg. ये जो प्रस्ताव है ये किसके द्वारा दिया गया है? एरिक लैनबर्ग के द्वारा दिया गया है। क्या कहा है इन्होंने? सीपीएच इसको नाम यहाँ पर दिया है। एक प्रकार से भाषाई सिद्धांत यहाँ पर होता है, है ना, क्रिटिकल पीरियड हाइपोथेसिस, ठीक है, दैट इज सीपीएच। ये एक प्रकार का लैंग्वेज थ्योरी है जो ये बताता है कि विशिष्ट, इसकी एक विशिष्ट आयु सीमा होती है जिसके दौरान कोई व्यक्ति किसी भाषा में मूल निवासी जैसी प्रभावशीलता को प्राप्त कर सकता है। जैसे अगर मैं आपको बोल दूं कि अभी आपको स्पेनिश सीखना है तो आपको पूरा एक से डेढ़ महीना लग जाएगा उसको सीखने में, और न मानो तो भी पंद्रह दिन तो एटलीस्ट कम से कम यहाँ पर लगेंगे। लेकिन अगर वो स्पेनिश लैंग्वेज ही आपकी बचपन से बोली जाती, अगर वो ही आपकी मातृभाषा होती, वो ही आपकी नेटिव लैंग्वेज होती, तो आपके लिए बहुत इजी होता उस लैंग्वेज में कम्युनिकेट करना, उस लैंग्वेज में बात करना, राइट। तो हर एक चीज़ का अपना एक सही समय होता है, तो उसे यहाँ पर सीपीएच नाम दिया गया है। किसने दिया है? थ्रू एरिक लैनबर्ग के द्वारा जो है इस नाम को यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से द्वितीयक पुनर्बलन का एक उदाहरण यहाँ पर क्या हो सकता है? इनमें से कौन एक सेकेंडरी रेनफोर्समेंट यहाँ पर हो सकता है? देखो दो प्रकार के रेनफोर्समेंट, दो प्रकार के पुनर्बलन होते हैं, प्राइमरी प्राथमिक, सेकेंडरी द्वितीयक। प्राइमरी का आप ये कह सकते हैं जो हमारे जीवन जीने के लिए आवश्यक है, है ना, जो हमें, जिसकी हमें आवश्यकता होगी, जैसे अपन बोलते हैं रोटी कपड़ा मकान, ये चीज़ें हमें चाहिए सर्वाइव करने के लिए, एक बेसिक लैंग्वेज में अगर कहूँ। और सेकेंडरी में क्या हो जाएगा, जिसके माध्यम से हम लोग प्राइमरी जो सोर्सेज हैं, जो बेसिक नीड है, उसको यहाँ पर प्राप्त करेंगे। क्लियर हो रही है बात, समझ में आ रही है? दो प्रकार से होगा, प्राइमरी और सेकेंडरी होगा। अगर हमारे पास सेकेंडरी चीज़ें हैं तो उसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, प्राइमरी चीज़ों को प्राप्त कर सकते हैं। जस्ट लाइक आज की डेट में आपके पास पैसा है, मनी है, तो उससे आप क्या खरीद सकते हैं, आपके सुख सुविधाओं के सामान, आप उससे घर खरीद सकते हैं, है ना, पहनने के कपड़े खरीद सकते हैं, खाना खरीद सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो अब इसमें से आपका सेकेंडरी कौन सा हो जाएगा, देखो अगर पैसा को आप एक जस्ट एग्जांपल पैसे को सेकेंडरी मान लो, सेकेंडरी से आप अपनी इच्छा के अनुसार आइसक्रीम खरीद सकते हैं, आप अपनी इच्छा के अनुसार पोशाक खरीद सकते हैं, आप अपनी इच्छा के अनुसार जूस खरीद सकते हैं। तो तीनों चीज़ें प्राइमरी हो गई, मनी आपका क्या हो गया, सेकेंडरी हो गया, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी मनी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। एक व्यक्ति मांसपेशियों का उपयोग करना सीखता है और इसके कारण एक कौशल को प्राप्त कर लेता है। One learners to use one muscle and acquire a skill due to, यहाँ पर क्या कारण हो सकता है इसके पीछे का, उसकी मैच्योरिटी है, उसकी एक्सरसाइज है, उसकी लर्निंग है, या फिर उसका पेरेंट फोर्स है, क्योंकि उसके माता पिता ने उसको फोर्स किया था। देखो सिंपल सा क्वेश्चन है कि एक बच्चा जो है, एक व्यक्ति मांसपेशियों का उपयोग कर रहा है और वो उसके थ्रू एक कौशल को प्राप्त कर लेता है, तो ये चीज़ें कैसे आती है, मैच्योरिटी के थ्रू, समय के साथ धीरे धीरे प्राप्त होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर वन मैच्योरिटी यहाँ पर हो जाएगा, ये आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर वन मैच्योरिटी, ठीक है। यदि आपके पास सीडीपी की बुक है तो बहुत अच्छी बात है कि आप उसको ओपन करके भी बैठिएगा, उसमें भी आपको ये सारे क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो वहाँ से भी आपकी बुक अगर सामने रहेगी तो और अच्छे से प्रैक्टिस यहाँ पर हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का, इसका आंसर करिएगा। भाषा के उद्गम के दौरान शब्द या जाल या फिर जार्गन जो है इस अवधि को कहा जाता है, ठीक है। आपको ध्यान होगा MATHS PEDAGOGY जब हम लोग कर रहे थे तो उसमें भी प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस में आपसे पूछा गया था मैथमेटिक्स के अंदर जार्गन का मतलब क्या होता है, ठीक है। जार्गन वह लैंग्वेज होती है जो हम लोग बोल सकते हैं कि शॉर्ट फॉर्म हम लोग उसको कह सकते हैं, है ना, जो ओरिजिनल लैंग्वेज को अफेक्ट किए बिना हमारे जो आ, साधन संसाधन है उनको आसान बनाती है, है ना, बात करने के तरीके को, लिखने के तरीके को क्या करती है, आसान करती है। तो मैथमेटिक्स के टर्म्स में हमने देखा था जार्गन क्या हो जाएंगे, एडिशन को मैंने क्या लिख दिया है, है ना, जोड़ना मतलब एडिशन, इसको मैं इन शॉर्ट ऐड लिख सकती हूँ, सब्सट्रैक्शन को सब लिख सकते हैं, मैथमेटिक्स को मैथ्स लिखा जा सकता है, तो ये मैथ्स की जार्गन हो गई। ऐसे ही भाषा के उद्गम के दौरान शब्द जाल या जार्गन कब बच्चा विकसित कर लेता है, नौ महीने से एक साल तक, जन्म से तीन महीने तक, तीन से छः महीने, या इसको विकसित होने में छः से नौ महीने यहाँ पर लग जाते हैं। मतलब अगर मैं भाषा के टर्म्स में बात करूँ, लैंग्वेज की टर्म्स में, ठीक है, वो क्वेश्चन अपन ने करा था मैथ्स के लिए, ये क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं कि बच्चा कब शब्दजाल बनाना स्टार्ट कर देगा, कब जार्गन पीरियड उसका स्टार्ट हो जाएगा, मतलब शब्द थोड़े थोड़े बोलना वो स्टार्ट कर देगा, वन वर्ड टू वर्ड, तो ये स्टार्ट हो जाता है इसका छः से नौ महीने के बीच में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन के पास चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का आंसर करिएगा, इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा, पूछा गया which of the following is the best way for parent to support and help children cope up with failure. निम्नलिखित में से कौन सा माता-पिता के द्वारा बच्चों को असफलता से समर्थन निपटने में समर्थन देने और उसकी मदद करने का सबसे अच्छा तरीका यहाँ पर हो सकता है? ठीक है, मतलब अगर बच्चे असफल होते हैं तो पेरेंट्स इस चीज़ को कैसे टैकल करें, ये चीज़ आपको बतानी है। तो सबसे पहला ऑप्शन देखना, उनकी असफलता को भुलाने के लिए बच्चे को किसी अन्य गतिविधि में व्यस्त करने हेतु एक आरामदायक परिवेश प्रदान करना। दूसरा, सुनना, सहानुभूति रखना और फिर सीखने के अवसरों पर ध्यान केंद्रित करना, न कि क्षमताओं के ऊपर। ठीक है, मतलब सीखते रहो, कहीं कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो सफल हो जाओगे। तीसरा देखना, अपने बच्चे के लिए ऐसे परिवेश का निर्माण करना जो उन्हें असंभावित सफलता और निराशा से बचाए। मतलब ऐसा एनवायरनमेंट बना दो कि बच्चा कभी फेल ही ना हो, मतलब उसको कभी भी मुसीबतों से सामना करने का मौका ही मत दो, तो वो फेल ही नहीं होगा। बच्चों को उनकी क्षमताओं से परे धकेलना या पुश करना, ठीक है, push kids beyond their capabilities, तो इससे बच्चा डीमोटिवेट हो सकता है, इससे बच्चा बहुत लेजी हो जाएगा, उसको लाइफ में आगे आने वाली ज़िंदगी में परेशानियों को झेलने की क्षमता ही नहीं आएगी। तो सी भी गलत हो गया है, डी भी गलत हो गया है, ए भी यहाँ पर गलत हो गया है, है ना। एक लग्जीरियस लाइफ उसके लिए बनाकर दे दी जहाँ पर वो मस्त मज़े से एंजॉय कर रहा है, उसको पता ही नहीं है कि लोगों को ज़िंदगी में कितनी प्रॉब्लम्स होती है। ठीक है, तो ए वाला भी गलत हो गया। तो केवल और केवल ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा कि आप उसको समझाएं, आप उसको सुने, आप उसको एम्पैथाइज करें, है ना, और उसको बताएं कि उसको केवल सीखने के अवसरों पर ध्यान केंद्रित करना है, न कि उसकी एबिलिटीज़ के ऊपर। ओके, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 38 की। क्वेश्चन नंबर 38 को देखिएगा, आंसर करिएगा। इसका आंसर क्या होगा? सही प्रतिक्रियाओं और उचित व्यवहार को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अच्छा तरीका है? अगर आप बच्चे की प्रतिक्रिया, बच्चे के रिस्पॉन्स को अच्छा करना चाहते हैं कि बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा क्लास के अंदर रिस्पॉन्स करे, उसका व्यवहार ठीक रहे, तो एक अच्छा तरीका बताइए। आप उसको पनिश कर लो, आप उसकी प्रशंसा कर दो, आप उसको इग्नोर कर लो, आप उसके साथ सख्ती रखो। आप डेफिनेटली उसकी प्रशंसा करो, आप उसकी प्रशंसा करोगे तो उसको लगेगा यार मैंने बहुत अच्छा कार्य किया है, तो वो बार बार उस कार्य को करेगा। ठीक है, तो इन चारों में से अगर हम लोग कहें तो प्रेस करना, उसकी प्रशंसा करना ज़्यादा बेटर ऑप्शन है बजाय इन तीनों के। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 9 पर। इस क्वेश्चन नंबर 39 को देखिएगा, आंसर करिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नैदानिक प्रक्रिया क्लासिकल कंडीशनिंग पर आधारित होती है? Which of the following clinical procedure are based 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 in part on classical conditioning, मतलब वही चीज़ पूछी गई कि क्लासिकल कंडीशनिंग पर आधारित कौन सी प्रक्रिया यहाँ पर है, क्लिनिकल प्रोसीजर यहाँ पर है। अब नैदानिक प्रक्रिया समझ रहे हो कि अगर किसी भी व्यक्ति को कोई समस्या है तो उसको फाइंड आउट करना क्लिनिकल प्रोसीजर यहाँ पर हो जाएगी। ठीक है, ये तो समझ गए थे आप लोग। अब आगे समझते हैं कि नैदानिक प्रक्रिया का प्रयोग कहाँ पर किया जाएगा। साइकोलॉजिकल मेथड्स में किया जाता है। साइकेट्रिस्ट जो यहाँ पर होते हैं उनके द्वारा नैदानिक प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है और उसमें वो किसका यूज़ करते हैं, क्लासिकल कंडीशनिंग का यहाँ पर प्रयोग करते हैं। ठीक है, अब इसको इनमें से कौन सी चीज़ जो है वो क्लासिकल कंडीशनिंग पर आधारित है? टोकन इकोनॉमी हो गया, टू चेयर टेक्निक हो गया, ट्रांसफेरेंस हो गया, या फिर सिस्टमेटिक डिसेंट्रलाइजेशन हो गया। क्या आंसर करोगे क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का? देखो इसका जो आंसर है वो है सिस्टमेटिक डिसेंट्रलाइजेशन करना, ऑप्शन नंबर डी है ना। सिस्टमेटिक तरीके से, व्यवहारगत तरीके से, व्यवस्थित तरीके से विसुग्रहीकरण करना। तो ये बाकी की तीनों चीज़ें क्या है? बाकी की तीनों चीज़ें भी नैदानिक प्रक्रिया है, लेकिन ये क्लासिकल कंडीशनिंग पर आधारित नहीं। इसमें से एक मोस्ट कॉमन का नाम मैं आपको बताती हूँ, टू चेयर टेक्निक होता है। ये दोनों ही वैसे बहुत फेमस है। पहले अपन समझ लेते हैं टू चेयर टेक्निक के बारे में, क्योंकि ये हम लोग बोलें तो डॉक्टर्स के द्वारा, जो साइकेट्रिस्ट होते हैं उनके द्वारा बहुत ज़्यादा यूज़ करी जाती है। ठीक है, इसमें क्या होता है, बेसिकली नाम है वैसा ही काम है। इसमें दो चेयर यहाँ पर लगाई गई है, है ना, दो चेयर रखी जाती है एक व्यक्ति को जो इस समस्या से ग्रसित है, जैसे वो अपनी प्रॉब्लम किसी और को नहीं बता पा रहा है या मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, बहुत ज़्यादा तनाव में है, उसको एक चेयर पर बिठाया जाएगा। ठीक है, और एक चेयर को क्या करा जाएगा, खाली रखा जाएगा, है ना, फ्री रखा जाएगा। अब वो इस चेयर पर उस व्यक्ति को इमेजिन करे जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान है, जिसने उस व्यक्ति को परेशान करके रखा, वो बॉस हो सकता है, कोई भी लोग हो सकता है। अब वो क्या करेगा, उससे अपनी प्रॉब्लम शेयर करेगा या उसके साथ बातचीत करेगा। तो ये होती है टू चेयर टेक्निक। उसके अलावा टोकन इकोनॉमी का मतलब कुछ इसी तरीके से होता है कि यहाँ पर आप जो है आ, कुछ जैसे अपन वो बी एफ स्किनर का जो मशीन है उसमें अपन वही जनरेट करते हैं कि यहाँ पर आपको एक रिवॉर्ड दिया जाएगा, तो रिवॉर्ड मिलेगा तो आप उस कार्य को दोबारा करेंगे। तो इसी तरीके से टोकन इकोनॉमी प्रोसेस यहाँ पर चलती है, जिसमें रिवॉर्ड के थ्रू जो है कंडीशनिंग करवाई जाती है, रिवॉर्ड के थ्रू जो है व्यक्ति को रेनफोर्समेंट मिलता है, व्यक्ति को पुनर्बलन मिलता है। तो ये दोनों ही टेक्निक के अंदर क्लासिकल कंडीशनिंग, शास्त्रीय पुनर्बलन का प्रयोग नहीं होगा। किसके अंदर होगा? व्यवस्थित विसुग्रहीकरण, सिस्टमैटिक डिसेंट्रलाइजेशन के अंदर। अब आपने एक चीज़ यहाँ पर पढ़ी थी कि अगर किसी भी चीज़ की, जैसे डॉग वाला एग्जाम्पल ही आप ले लो, तो डॉग को किससे कनेक्ट कर दिया था इन्होंने, कंडीशनल स्टिमुलस बेल से कनेक्ट कर दिया था। ठीक है, तो सेम ऐसे ही अगर किसी भी व्यक्ति को कोई समस्या है तो उसका भी यहाँ पर सिस्टमेटिक डिसेंट्रलाइजेशन यहाँ पर किया जा सकता है, मतलब उसका ध्यान उस चीज़ से हटाकर किसी और चीज़ पर उसको फोकस करवाया जा सकता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर करिएगा, इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा। देखो एक और, और चीज़ मैं आपको इसमें बता देती हूँ, चलो 2 मिनट लग रहे हैं, एक बार समझ लेते हैं। जैसे कि कोई भी व्यक्ति किसी भी एंजाइटी, किसी भी प्रकार के तनाव में है, तो सबसे पहले उसके उस तनाव को जानने की कोशिश की जाएगी कि उसको जो ये एंजाइटी है ये किसकी वजह से है, उसकी जॉब नहीं लग रही उसकी वजह से है, या जो उसकी शादी हो चुकी है इसकी वजह से वो डिप्रेशन में है, या कोई भी कारण हो सकते हैं। उसके बॉस उसको बहुत परेशान कर रहे हैं, उसके जो साथी लोग हैं उसको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो एनजाइटी है, तनाव है, डॉक्टर के द्वारा या जो साइकेट्रिस्ट है या जो साइकोलॉजिस्ट है, मनोवैज्ञानिक है, वो इस तनाव को जानने की कोशिश करेगा। ठीक है, फिर उसके बाद रिलैक्सेशन ट्रेनिंग दी जाएगी, उसको यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाएगी कि वो किस तरीके से ऐसी सिचुएशन में भी, अ, बैलेंस रहे, रिलैक्स रहे। ठीक है, ये वाली चीज़ होती है। उसमें बार बार जैसे कि यहाँ पर ट्रेनिंग मिलती है तो ट्रेनिंग में सेम सिचुएशन क्रिएट करी जाती है, बार बार उसको भड़काया जाता है, प्रोवोक किया जाता है और ये सिखाया जाता है कि अगर तुम्हारे सामने ऐसी सिचुएशन हो तो तुम्हें कैसे रिलैक्स रहना है। ठीक है, तो ये रिलैक्सेशन ट्रेनिंग होगी। इसकी थर्ड स्टेप होती है डिसेंट्रलाइजेशन सेशन। डिसेंट्रलाइजेशन में उसके व्यक्ति के व्यवहार को जैसा वो पहले था, इस एंजाइटी से पहले, वैसा ही वापस से उसको कर दिया जाता है। ठीक है, क्लियर हुआ यहाँ तक। तो ये इस तरीके से सिस्टमेटिक डिसेंट्रलाइजेशन यहाँ पर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ चलते हैं, आंसर करिएगा। जब असफलताओं के लिए बचपन के दौरान दंडित किया जाता है तो ये किस ओर लेकर जाता है, है ना। ये वाला अपन ने थ्योरी सिगमंड फ्रायड वाले कंसेप्ट में भी देखी थी, है ना, उसमें भी सेम कंसेप्ट था कि जब बचपन का कारक, अ, कब वयस्क अवस्था में कारण बन जाता है, जब बचपन में उस बच्चे के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया गया तो वो का वही व्यवहार वापस से उस व्यक्ति के वयस्क अवस्था में देखने को मिलता है। ठीक है, अगला तो उसी पर आधारित ही आपका क्वेश्चन है कि किस ओर लेकर जाएगा जब असफलताओं के दौरान बचपन में बच्चे को मारा गया, बच्चे को पीटा गया, बच्चे को दंडित किया गया, तो ये बच्चा जब बड़ा होगा, जब वयस्क अवस्था में आएगा, तो ये किस ओर लेकर जाएगा उसको? नेगेटिव रेनफोर्समेंट की तरफ, एनकरेजमेंट की तरफ, परसिस्टेंस जो हठी हो जाते हैं बच्चे, व्यक्ति, है ना, उनकी तरफ, या लर्निंग हेल्पलेसनेस की तरफ। तो डेफिनेटली ऑप्शन नंबर डी अधिगम विवशता की तरफ ये चीज़ लेकर जाएगी। वो खुद को असहाय महसूस करेगा क्योंकि बचपन में उसको जैसा सपोर्ट चाहिए था वो मिला नहीं उसको अपने साथी परिवार वालों से, तो आगे जाकर भी उसको ऐसा लगेगा कि वो हमेशा अकेला है, असहाय है। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 41 को देखिएगा। परिपक्वता अधिगम को प्रभावित करती है क्योंकि यह किस चीज़ के ऊपर प्रभाव डालता है? मोटर स्किल्स के ऊपर, रेडीनेस के ऊपर, कॉग्निटिव कैपेबिलिटीज़ के ऊपर, या मोटर और कॉग्निटिव दोनों ही स्किल के ऊपर ये प्रभाव डालता है। अगर आप मैच्योर हैं तो कहीं ना कहीं इस चीज़ का प्रभाव आप में कौन सी स्किल के ऊपर पड़ेगा ये आपको बताना था। तो अगर आप परिपक्व हैं तो कहीं ना कहीं आपके अंदर वो रेडीनेस होगी, आपके अंदर किसी भी कार्य को करने की क्या होगी, तत्परता होगी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की। व्यक्ति बिना किसी अंतर्निहित मानसिक प्रकरण के पैदा होते हैं और इसीलिए सभी ज्ञान, अनुभव या धारणा से आते हैं। जितना भी नॉलेज व्यक्ति को मिलेगा वो उसके एक्सपीरियंस से आएगा, वो उसकी जो भी धारणा है, जो भी उसके परसेप्शंस है वहाँ से मिलेगा। इस धारणा को या इस परसेप्शन को किस नाम से जाना जाता है, ये वाली बात जो है किसने कही है वो भी इम्पॉर्टेंट है। मतलब व्यक्ति जो है खाली कोरी स्लेट की तरह आता है, जैसे जैसे वो अपने एनवायरनमेंट में एडजस्ट होगा, अपने आसपास के लोगों को देखेगा, उसकी विचारधारा, उसकी थॉट प्रोसेस भी वैसी ही हो जाएगी। इसे किस नाम से जाना जाता है, टैबुला रास के नाम से जाना जाता है। टैबुला रास मतलब होता है ब्लैंक स्लेट, एक कोरा कागज जैसे अपन बोलते हैं ना, कोरी पट्टी, राइट। तो ये स्टेटमेंट देने वाले कौन थे, जॉन लॉक यहाँ पर थे। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। सभी अधिगम सामान्यतः कुल मिलाकर सफल होते हैं जब उसे किया जाए। All learning by the large scale full when it is, है ना, सभी अधिगम यहाँ पर सफल होंगे जब उसे रिसोर्स के द्वारा करवाया जाए, जो भी रिसोर्सेस हमारे पास अवेलेबल हैं, शिक्षार्थियों के द्वारा स्वनिर्देशित हो, प्रौद्योगिकी का नेतृत्व उसमें हो या फिर टीचर के द्वारा करवाए जा रहे हो। अगर बच्चा खुद से या सेल्फ डायरेक्टेड किसी भी कार्य को करेगा तो वो सबसे अच्छा होगा। इससे अच्छी चीज़ तो कोई हो ही नहीं सकती यदि हम लोग चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की बात करें, है ना, बाल केंद्रित, जहाँ पर केवल बच्चे को फोकस में रखकर पढ़ाया जाए, है ना। तो self directed by the learner, जैसा लर्नर चाह रहा है वैसा ही अधिगम हो रहा है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं 44 की। तत्परता के नियम को इस नाम से भी जाना जाता है। जो लॉ ऑफ रेडीनेस है, थॉर्नडाइक के तीन मुख्य नियम में से सबसे पहला नियम होता है आपका लॉ ऑफ रेडीनेस, कि किसी भी कार्य को करने के लिए आप मानसिक रूप से कितने तैयार हैं, आप मेंटली कितने प्रिपेयर हैं। तो इसे हम लोग क्या कह सकते हैं, लॉ ऑफ एक्शन टेंडेंसी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये दोनों तो अपने आप में नियम है। एक्सरसाइज मतलब बार बार आप प्रयास करते रहें, अभ्यास करते रहें। प्रभाव का नियम, किसी भी कार्य को करने में सफलता मिल गई तो आप उस कार्य को बार बार करेंगे और असफल हो गए तो आप उस कार्य को नहीं करते हैं, है ना। ये ऐसी ह्यूमन टेंडेंसी होती है, इसीलिए इसको लॉ ऑफ इफेक्ट के नाम से जाना जाता है। अब देखना, ये जो कार्य प्रवृत्ति का नियम है, एक्शन टेंडेंसी का मतलब क्या होता है कि आप किसी भी कार्य को करने के लिए आंतरिक रूप से या अंतर्मन से कितने रेडी हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 को देखिएगा। एक बच्चे के लिए अनुकूल अधिगम वातावरण कैसा होना चाहिए? एक बच्चे के लिए जो लर्निंग एनवायरनमेंट होता है वो कैसा होना चाहिए? लर्नर डिसिप्लिन होना चाहिए, लर्नर ऑटोनॉमी होना चाहिए, लीनियर एक्सपोजर यहाँ पर होना चाहिए, उसमें टीचर की अथॉरिटी होना चाहिए, ठीक है। चलो इसको अपन एज अ होमवर्क रखते हैं।
ठीक है, इसको अपन जो है कल की क्लास में कंप्लीट करेंगे। सो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर से करिएगा। A child friendly learning environment shall be, ठीक है, बच्चों के लिए जो चाइल्ड फ्रेंडली लर्निंग एनवायरनमेंट होगा वो किस प्रकार का होना चाहिए। ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देखते से ही आंसर आपको समझ में आ जाएगा। ओके, सो हम लोग इसको कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। साथ ही अभी थोड़ी देर में आपका EVS का सेशन भी है, ठीक है, उसे भी आप ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। ओके, और यदि कोई डाउट रहता है किसी भी क्वेश्चन में तो वो आप ज़रूर से मेंशन करें ताकि इसकी अगली आने वाली क्लास में हम लोग उस टॉपिक के बारे में भी बात कर सकें। साथ ही 5 मिनट सेशंस भी अवेलेबल है, उन्हें भी आप विजिट कर सकते हैं, जिसमें हर 5 मिनट में एक एक टॉपिक को हमने यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है। Okay, so thank you everyone, thank you for joining the session.